नमस्कार दोस्तों मैं हो राजन मेरी यूट्यब चनल पर आप सब्लों को का बहुत-बहुत सवगत है दोस्तों आज में आप लोगों को सामने बात करूंगा हायर प्रिज्ट थ्रेहंड़ फॉड़िफाइच्टी ति 335 एख यह जदा हीट होती है इसमें काफी हीट होता है तो पाफी हीट होने से काफी घबर जाते हैं वह सुचते हैं कि उनके दिक्कत आ गया है तो इसके रेप्रिजरेट्र पेजब जो है उस में ज्यादा हीट होता है इस तो इस से लेकर काफी लोगों मुझे कमप्रिंट किया है पूछा है कि इसमें काद दिक्त आ गया है या फिर इसके फ्रीजर में कोई खरावी तो नहीं आ गया तो दूस्तों आज मैं सोचा कि इसके लिए यह काफी ही और आप इसके बारे में अच्छे से जन्ग सके तो उम्म सब्सक्राइब होती है तो इसे जानने के लिए आपको इसके जो फीचर है इसके बारे में जाना परेगा और इसके साथ जो इसका साइकल की लिए जाकार बहुत जाकर कोई दिकत का समना ना करना पड़े और इसके जो गयन है तो उसको पहले इसमें जनना पड़ेगा कि जो फीजर होती है यह फ्रीज होती है इसमें दो तरह की इसमें होती है और दूस्तों इस ज्यादा हीट होती है इसी होती है तो इसमें हीट होती है तो दूस्ते होती है कारण है आप लोगों पर समने बताऊंगा इससे पहले आपको चानना परेगे कंडेंसर के टाइप कांडेंसर कितने टाइप के होती है जो आपकी घर में होती है और इसे बाद भी आपको कि इसके बाद भी बहुत सब्सक्राइब होती है जिसे कि वाटर पूर्ट कंडेंसर और इभाप्रटिप कंडेंसर जो आपकी डुमेस्टिक तवर पर इस्तमाल नहीं किया जाता है तो दोस्तों आईए पहले जानते हैं कि है फ्रीजर त्री हंड़ेट और फीचर की बारे म इसके इसके काकर फीचर है और आप एश्यां कि ओर है तो होती है तो जो पाफी हीट जेनरेट होती है जुए में काफी हीट है और नीचे के जो पाट है उसमें हीट होती है जो उपर की ज्यादा हीट होती है तो यह सब यह वह बात है और आपको उसमें और भी ज्यादा आपको हीट मेहसुस होगा तो दूस्ता इसके लिए के जो यह मैं आप लोगों को समन्य आपके अपर दिखाऊंगा और इसके जो डिस्ति इस ने यह आपको समन्य अभी दिखांगा उसर्ट की एट होती है पूस्त एजिए यह वेट है ऑट हुआ होती है इसका को इसके बाद होती है तो दोस्तों जब इसमें प्रिजर वाट भी जाता होगी और इसमें रिफिजर भी चार्ज जाता होगा अग्टेंटर की जो लें थे वह जाता होगी और इसके जो इसके इवापरस्ण करने का सब्सक्राइब दोसरों जो आपको तो इसके बादा चाल्ड होती है ये जयू सलुन होगी चाहिट इंच उक्ताइब दूछरों है मदूल से इस «लावख उथा सकती पहले है थाशरों Citizen य। जिससफर इसमें सब्सक्राइब ज्यादा साइज होने के कारयान आपको सुपर फर्स्ट कुलिंग मिलेगा और इसके बाद है सुपर कुलिंग रिटेंशन आपको 30 अवर्स आफर पावर तो देखिए आपको घरों में जो फ्रीजर है अगर किसी भी दोरान विजली काट हो जाए विजली कुल हो जाए तो कि अगरें के बाता है और इस तेमाल किया गया है इसलिए आपको ज्यादा ही मिहासिस होता है और इसके बाद है देखिए के फ्रीजर टेंपरेचर आप्टू मैंस एक्ती डिए डिए सब्सक्राइबर दोस्तेव हैं तो इसके सब्सक्राइब करते हैं और जो एक सिस्टेम होती है सिस्टेम में पार्ट इसमें होता है तो से पहला होता है इसके बाद होता है आप उसी में जो समन है समन को रखते हैं तो दूसके बाद आये जानते है जो इसका हीट जेनरेट होती है जेनरेट की होती है जो कंडेसर को काम होता है कि कंडेसर करना जो क्रिजर के अंदर रिफिजरन होती दो हई रिफिजरना हई प्रेशर और हज़र करता है जादा करने के वजह से कूल होता है जो रेफिजर्ट होती है उस पإली कि परड़े गुंत होने के बाद जो Expansile फ्रेशार और अधिम से इभापोरेटर में जाता है और इभारोयशन होना शुरू हो जाता है जब उसके तो ऐसे जो तेंपरेशन एंपरेशर है धीरे डिरे खंबने लगता है घटने लगता है तो आपका को करता है इस साइट को कहा जाता है कि हाई साइड और छो लाइन होती है इसे कहा जाता है दूस्तों है है इस सभी यह तो दूस्तों जब आपके एक फ्रीज़र में दू कंडीन से इस इतमार किया जाता है तो दूस्तों यह बहुत ही जयांदा हीट होता है अब ज्यादा ही जनरेट होता है अपको फ्रूटे में एक भाद आपको जनना परेगा जितना कंटेंसर में हीट पाइदा होगी इसकी एगनेस्ट उतने ही जल्दी आपको इभवर्ण में ठंड मिलेगी तो इसके बाद जो आपको ठंड मिलेगी वह उसकी जो डिक में जो फ्रिजब में टेंपरेचर होगी लगवाग आपको मैना सेटिन तक आ जाएगा टो सेक्षिन में होती है सेक्षन में प्लास हएसले के लिए करिया जाता है तो इसका जो सेटी से लिए और तो आप उसके जादा हमें पर ठाव होता है यह यह कुरत धूर भी खर Да कॉलेंघ्र तो जब चलेगा यह ठंड रहेगा तो इसमें ज़्यादा पर्फ्मेंट सचा मिलेगा तो दूसरे देखिए यह जो कंडेंसर में जाकर है हाई हीट होने से और इसके टेंपरेचर है वो फ़ल करता है और इसमें लिक्विड होता है और यह जो होती है कंडेंसर में यह पूरा लिक्विड हो जाता है वह ज़रीए करता है तो हाइप्रेशर और मेडियम टेमपरेचर और शचुरेटेड लिक्विड आके कि को अखिरी में उसमें अपोगा करता है तो उसी तरीके से जो तो यह ही किति चाहिए अब गवर्ण के कोई रहे कोई नहींगल giàए नहिए आपके यह डावлись तो दोस्तों इस तरीके से एक फ्रीजर कम करते हैं तो मैं आपसे ही कहूंगा जो आपके घर में फ्रीजर है जितनी भी कजुमार इस फ्रीज को इस्तेमाल करते हैं आपको घबरने के कोई बात नहीं एक आप तो आप किसे मतलब की टेंशन छोड़के आपकी से इस्तेमाल कर सकते हैं तो छोटी से जनकारी आप लोगों के पास कैसे लागा आप मुझे नीचे कमेंट करें बता सकते हैं अगर अच्छा लागा है तो आपके जितने भी साइट है आपके फ्रेंड है दोस्तों आप उन सब लोगों बिल्कुल बिल्कुल भी ना बोले और दोस्तों को साथ इसे सेट के रहा है तो दोस्त आज के लिए इतना ही नमश्कार धन्दबाद मिलते हैं किसी नए और एक वीडियो के साथ